आज हम बनाएंगे राजस्थानी गट्टे की सब्जी। इससे पहले इतनी टेस्टी गट्टे की सब्जी आपने कभी खाई नहीं होगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा येवले मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चले फिर गट्टे की सब्जी की रेसिपी देखते हैं। सबसे पहले हम गट्टे बनाने के लिए गट्टे का आटा लगा कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी बेसन लिया है। तो ना अब बेसन में हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं बेसन के बीचों बीच मसाले डाल देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, थोड़ी धनिया पत्ती ली है बारीक कटी हुई। साथ ही में इसमें हम कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो अब इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। साथ ही में एक चम्मच धना पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और साथ में डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। और अब इसमें डालने वाले हैं हम ऑयल, जो भी हमारा कुकिंग ऑयल है वो चार चम्मच ऑयल डाल देंगे। तो ऑयल डालने से ना बहुत मस्त और सॉफ्ट ये गट्टे बनकर तैयार हो जाएंगे। छोटा वाला पोहा खाने का जो चम्मच रहता है ना, उस चम्मच के हिसाब से मैंने तीन चार चम्मच यहाँ पे ऑयल डाला है। तो अब एक बार ये सब चीज़ें एक साथ मिक्स करके लेते हैं। हाथ से पहले एक साथ सब चीज़ें मिक्स करेंगे, फिर पानी डालकर इसका आटा लगा कर लेंगे। जैसे नॉर्मली हम पराठा वगैरह रोटी वगैरह के लिए आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे ये आटा लगा कर लेना है। तो सब चीज़ें मैंने एक बार मिक्स की, फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर यहाँ पे मैं ये आटा लगा कर ले लेती हूँ। एक साथ पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा करके, नहीं तो वो जल्दी पतला बैटर बन जाता है, अंदाज नहीं आए ना पानी डालने का तो। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डाले और अच्छे से यहाँ पे ये बैटर बना कर ले ले। देखिए मैंने किस तरह से यहाँ पे गट्टे का आटा लगा लिया है, बिल्कुल नॉर्मली पराठे के लिए लगा थे वैसा ही। अब ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, क्योंकि वो बेसन हाथ में बहुत चिपकता है ना, इसलिए ऊपर से ऑयल लगाए, ऑयल लगा लिया मैंने। अब इसके गट्टे बनाएंगे हम। तो यहाँ पे हम ये गट्टे तैयार कर लेते हैं। तो पहले तो मैंने एक लंबे सा बनाया, फिर उसमें से आधा आधा किया और फिर एक एक गट्टा मैंने तैयार किया, क्योंकि बहुत मोटा नहीं करना है हमें, मीडियम गट्टे यहाँ पे हमें बनाने हैं, तो उसके हिसाब से ये गट्टे तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सब गट्टे तैयार कर लिए। अब इसको ना हमें पानी में उबाल लेना है। तो पानी में उबालने के लिए पहले से ही पानी मैंने गर्म करने के लिए गैस के ऊपर रखा है। करीबन मैंने एक लीटर के करीब पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे मैंने सब गट्टे बना लिए हैं। तो अब ये पानी में गट्टे डाल देते हैं।
तो देखिए पानी उबलना शुरू हो चुका है। तो अब ऐसे कड़क उबलने वाले पानी में हमें ये गट्टे डाल देने हैं और मीडियम गैस के ऊपर ढक के इसको हमें 10 मिनट पका लेना है। देखिए इस तरह से गट्टे हमारे उबलने चाहिए। तो ढक के हम इसको ऐसे ही 10 मिनट के लिए उबाल लेंगे। तो यहाँ पे ना मैंने 10 मिनट के लिए गट्टे उबाल लिए है। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो किस तरह से गट्टे हमारे बन चुके हैं। ऊपर बबल्स बबल्स आ गए, इसका मतलब कि हमारे गट्टे पक चुके हैं। तो गट्टे को हम निकाल कर रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने ये गट्टे निकाल कर थाली में रख दिए हैं। अब ये गट्टे हमारे जब तक ठंडे होते हैं तब तक हम सब्जी का मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मिक्सर के जार में मैंने बड़ा वाला एक टोमेटो लिया है, साथ में पाँच छः काजू लिए हैं, फिर एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च ली है, फिर इसमें मैंने आठ दस लहसुन की कलियाँ डाली है। अब ये सब चीज़ें हमें यहाँ पे पीस के लेनी है। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें मैंने पीस ली है। अब यहाँ पे मैंने लिया है आधा कटोरी दही। यहाँ पे ये मीडियम वाला खट्टा दही है, दही को मैंने फेंट के लिया है। तो अब दही में हम कुछ पाउडर मसाले मिक्स करके रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ चम्मच धना पाउडर, साथ ही में एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डिगी मतलब देगी मतलब तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, फिर इसमें डाली है थोड़ी हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने डाला है गरम मसाला, और साथ ही में इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। तो यहाँ पे मैंने ये कसूरी मेथी भी डाल दी है। तो फिर इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब ये अच्छे से बैटर मिक्स करके ले लेते हैं। इसमें थोड़ा सा और पानी डालेंगे और पानी डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। सब मस सब जो मसाले डाले हैं वो सब अच्छे से दही के साथ मिक्स होने चाहिए। तो ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे ये मसाले मिक्स करके लिए हैं। एकदम हमारा ये दही का और मसाले का स्मूथ बैटर तैयार हो चुका है। देखिए बहुत ही बढ़िया। तो जो गट्टे थे हमारे वो भी हल्के ठंडे हो चुके हैं। तो अब गट्टे को हम कट करके रखेंगे। आपको कितने मोटे चाहिए उसके हिसाब से आप यहाँ पे ये गट्टे कट कर सकते हो। तो देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये गट्टे हमारे बन चुके हैं। अगर आप ये गट्टे की सब्जी गट्टे को तल कर बनाना चाहते हैं तो अभी काट गट्टे कटने के बाद आप पहले गट्टे को तल लीजिए। अगर आप इसकी सब्जी नहीं बनाना चाहते तो ऐसे गट्टे तल कर खाने में ना बहुत मस्त लगते, एक ही नंबर। तो कभी आप ऐसा नाश्ता भी बना सकते हो।
कि ऐसे गट्टे बनाकर ठंडे करने के बाद, कट करने के बाद ऑयल में तल लीजिएगा तो बहुत मस्त लगते हैं, बहुत करारे क्रिस्पी तैयार होते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सब गट्टे कट कर लिए। यहाँ पे एक गट्टे की सब्जी में गट्टे को तल कर नहीं बनाऊंगी, डायरेक्ट ये उबले हुए गट्टे हमें सब्जी में ऐड करने हैं। तो यहाँ पे सब गट्टे मैंने कट कर ली है। देखिए बहुत बढ़िया हमारे गट्टे तैयार हो चुके हैं। आप चलते हैं सब्जी बनाने के प्रोसेस में। गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में मैंने डाला है ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा यहाँ पे गर्म हो चुका है तो ऑयल में सबसे पहले डालेंगे तेज पत्ता, साथ ही में डालेंगे एक चम्मच जीरा, फिर इसमें डालेंगे दो तीन किशमिश और अब इसमें डाल देते हैं मीडियम साइज़ का एक प्याज, जिसको मैंने छोटे छोटे कट कर लिया है। तो प्याज को हल्का दो मिनट भून लेंगे। तो यहाँ पे ये प्याज हमारा हल्का दो मिनट भून चुका है। तो जो हमने टमाटर काजू वगैरह की पेस्ट बना कर रखी थी ना, वो पेस्ट डाल देते हैं और पेस्ट को मीडियम गैस के ऊपर दो तीन मिनट अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे अच्छी तरह से काजू वगैरह की पेस्ट हमारी भून चुकी है। देखिए पूरी तरह से पेस्ट ने ऑयल रिलीज़ किया है, मतलब यहाँ पे उसमें से लहसुन अदरक टोमेटो वगैरह सब अच्छे से पक चुका है। तो फिर हमने जो दही में मसाले डाल कर रखे थे वो वाला दही वो वाला दही डाल देंगे और दही को अच्छे से चलाते हुए दो चार मिनट पका लेंगे। तो देखिए दो चार मिनट के बाद दही इस तरह से बन चुका होगा। दही को चलाते चलाते ही पकाना है, नहीं तो दही फट जाता है। तो देखिए बहुत ही मस्त बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। तो अच्छे से यहाँ पे ये दही भी पक चुका है। तो पक ये मसाले पके हैं कैसे समझना है, धीरे धीरे से ये मसाले अपना ऑयल रिलीज कर देंगे। इसका मतलब यहाँ पे ये मसाले हमारे पक चुके हैं। देखिए हमारे पेस्ट ने पूरी तरह से ऑयल रिलीज कर दिया है। बस इतने ही मसाले यहाँ पे ये हमारा मसाले हमें यहाँ पे ये पका लेने हैं। बढ़िया हमारा अब ये सब्जी का मसाला तैयार हो चुका है। अब जो गट्टे हमने जिस पानी में उबाले थे ना, वो पानी हमें फेंकना नहीं है, वो पानी वैसे ही रखना है और वही पानी यहाँ पे सब्जी में ऐड कर लेना है। तो वो पूरा पानी मैंने यहाँ पे ऐड किया है। अगर आपको इतनी सब्जी नहीं बनानी है तो कम पानी डाल सकते हो। तो अभी ये पानी डालने के बाद पाँच छः मिनट हमें अच्छे से सब्जी मीडियम गैस के ऊपर उबाल कर ले लेनी है। तो देखिए किस तरह से यहाँ पे ये सब्जी हमारी उबल चुकी है। अच्छे से मैंने पाँच छः मिनट इसको मीडियम गैस के ऊपर उबाल लिया है।
तो बस इतना ही यहाँ पे सब्जी को उबालना है। अभी इसमें डालेंगे हमारे गट्टे। तो सब गट्टे इसमें मैं डाल देती हूँ। और गट्टे डालने के बाद ना यहाँ पे गट्टे को एक बार मिक्स करेंगे। और साथ ही में ना इसमें हम हल्का मिठास आने के लिए एक चम्मच गुड़ का पाउडर डालेंगे, क्योंकि हमने टोमेटो डाला है, दही डाला है, उनका खट्टापन हल्का मैनेज करने के लिए यहाँ पे गुड़ डालना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने गुड़ डाल दिया है। तो आप गैस को लो टू मीडियम रखेंगे और लो टू मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से पाँच छः मिनट एक गट्टे के साथ सब्जी को उबाल लेंगे। तो देखिए पाँच छः मिनट के बाद हमारी किस तरह से गट्टे की सब्जी तैयार हो चुकी है। बहुत ही मस्त और कितनी बढ़िया बनी है, बहुत प्यारी। और खाने में तो इतनी मस्त और टेस्टी लगी थी, पूछो मत। देखिए एकदम परफेक्ट होटल रेस्टोरेंट जैसी, ढाबे जैसी यहाँ पे ये गट्टे की सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। थिकनेस भी कितनी मस्त आई है और आपने देखा ही होगा कितने सिंपल तरीके से बनाई है, लेकिन खाने में इतनी स्वादिष्ट है, पूछो मत। तो अब इस गट्टे की सब्जी के ऊपर हम थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया पत्ती डाल देते हैं और यहाँ पे ये गर्मा गर्म हमारी गट्टे की सब्जी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। देखिए बिल्कुल होटल जैसी परफेक्ट। ये आप रोटी पराठा जिसके साथ खाना है उसके साथ एंजॉय कर सकते हो। आपको मेरी ये गट्टे की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताना ना भूले। अगर आपको ये गट्टे की सब्जी पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। फिर मिलेंगे ऐसी कुछ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।